हेलो स्टूडेंट्स, इस video में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है Epistaxis. जनरली ये टॉपिक जो है एग्ज़ाम में आता है बट शॉर्ट नोट्स में आता है, और जो सेकंड ईयर है और थर्ड ईयर है दोनों के लिए ये इम्पोर्टेंट है एमएसएन में, जो बीएससी नर्सिंग की बात कर रहा हूँ मैं। तो अब बात करें कि Epistaxis की कंडीशन होती क्या है, तो nose, जो हमारी nose है या Nasal cavity है, उससे जो bleeding होती है उसको बोलते हैं Epistaxis. इसको हिंदी में नक्सीर भी बोलते हैं। तो अब यहाँ पे जो nose में से bleeding होती है क्यों होती है, इसके पीछे भी एक रीज़न होता है। जो हमारी Nasal cavity है उसमें जो सेप्टम पाया जाता है, यानी जो नेज़ल सेप्टम होता है जो दोनों नोस्ट्रिल्स को सेपरेट करने का काम करता है। ओके, तो इस नेज़ल सेप्टम में क्या होता है, rich blood supply होती है। क्यों होती है? क्योंकि इस नेज़ल सेप्टम में पांच तरह की ब्लड वेसल्स आके एक दूसरे से मिलती है और यहाँ पे एक जाल बनाती है, प्लेक्सस बनाती है, जिसको बोलते हैं केजलबेक प्लेक्सस। ओके, तो ये जो केजलबेक प्लेक्सस होता है इसमें क्या होता है, rich blood supply होती है। तो कभी भी किसी भी तरह की nose पे हल्की सी भी चोट लग जाए या किसी तरह की भारी चोट लग जाए, उस वजह से क्या होता है, एकदम से bleeding होना शुरू हो जाती है। तो इसमें nose bleeding की रीज़न यही होता है कि यहाँ पे क्या होता है, एक तो rich blood supply होती है nose में जो केजलबेक प्लेक्सस है, इस वजह से किसी भी तरह की यहाँ पे चोट लगने से जल्दी से यहाँ bleeding हो जाती है। ओके, तो ये तो आपको समझ में आ गया कि Epistaxis की कंडीशन क्या होती है और क्यों होती है। नेक्स्ट वन अब बात करें, जो ये कंडीशन है ये लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन नहीं होती है, मींस इसमें किसी पर्सन की जान नहीं जाती अगर bleeding हो, बट इस वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। क्यों हो सकती है? अगर मान लो bleeding हैवी है और ज़्यादा यहाँ से bleeding हो जाए तो पर्सन को प्रॉब्लम हो सकती है, पर ये एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन नहीं है। ओके, तो ये तो बात हो गई इसकी जनरल इंट्रोडक्शन की। अपन बात करेंगे इसकी Causes की। तो सबसे पहले अपन देखेंगे यहाँ पे कुछ लोकल Causes जो मोस्टली Epistaxis कंडीशन कॉज कर सकती हैं। तो उसमें फर्स्ट वन आती है फिंगर नेल Trauma. अगर किसी का नखून जो है, नेल्स जो है वो nose में चला जाए और किसी तरह से मेम्ब्रेन में इंजरी हो जाए तो bleeding हो सकती है। दूसरा रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, जो किसी का अगर एक्सीडेंट हो गया और उसमें एकदम से nose पे इंजरी हो गई, ब्लंट चोट लग गई, तो उस वजह से वहाँ bleeding हो सकती है। दूसरा यहाँ पे कॉज हो सकती है कि किसी तरह की डायरेक्ट इंजरी हो जाए बॉल लगने से। अपन क्रिकेट वगैरह खेलते हैं और कभी कभार हमारे बॉल लग भी जाती है नाक के ऊपर तो bleeding हो सकती है। दूसरा किसी की फिस्ट लग जाए, मीन्स फिस्ट बोलते हैं मुक्का मार देना। जनरली जो हम क्या मुट्ठी बंद करके किसी को मार देते हैं उसको बोलते हैं फिस्ट, तो उस वजह से भी bleeding हो सकती है। दूसरा यहाँ पे एक और कॉज हो सकती है fracture ऑफ नेज़ल बोन। अगर कोई पर्सन गिर जाए कहीं पे या एक्सीडेंट हो जाए और उसकी नेज़ल बोन में fracture हो जाए तो उस वजह से भी bleeding हो सकती है। तो, तो कुछ हो गई लोकल कॉजेज। नेक्स्ट वन यहाँ पे infection की वजह से भी bleeding हो सकती है। जैसे कौन सा infection होगा, लाइक जो राइनाइटिस की कंडीशन है। राइनाइटिस क्या होता है, जो nasal cavity है उसकी जो मेम्ब्रेन है उसमें अगर infection या इन्फ्लामेशन की कंडीशन हो जाए तो उस वजह से bleeding होगी। क्यों होगी? क्योंकि आपको पता है इन्फ्लामेशन में क्या होता है, स्वेलिंग हो जाती है। तो अगर जो म्यूकस मेम्ब्रेन उसमें स्वेलिंग हो जाए तो वहाँ पे रप्चरिंग हो सकती है और bleeding भी हो सकती है। दूसरा यहाँ पे infection हो सकता है साइनोसाइटिस कंडीशन। साइनोसाइटिस क्या होता है, जो हमारे साइनस केविटी है, साइनस केविटी आपको पता है हमारी जो फेस की बोन्स है या जो स्कल बोन्स है उनमें साइनस केविटीज पाई जाती है। तो अगर इनमें किसी का infection या इन्फ्लामेशन हो जाए तो क्या होता है, वहाँ पे ब्लॉकेज हो जाता है और उस वजह से भी Nasal cavity में bleeding हो सकती है। ओके, तो ये तो बात होगा इन्फेक्शंस की। नेक्स्ट वन अब बात करें यहाँ पे कुछ अदर कॉजेज भी हो सकती है जिसकी वजह से bleeding हो सकती है nose में, लाइक Drugs. कुछ ऐसी Drugs भी आती हैं, लाइक अपन बात करें एंटीकोगुलेंट Drugs या ब्लड थिनर्स ड्रग। ये ड्रग क्या करती है, ब्लड को पतला करने का, थिन करने का काम करती है, जो क्लोटिंग मैकेनिज्म है उसको कम करने का काम करती है। तो अगर कोई पर्सन ऐसी Drugs ले रहा है, एंटीकोगुलेंट Drugs ले रहा है, तो उनमें क्या होता है, bleeding होने के चांस बढ़ जाते हैं। Okay, next one pregnancy condition में भी हो सकता है। Pregnancy में कैसे bleeding होगी, तो आपको पता होगा जो Pregnancy कंडीशन होती है उसमें Hypertension की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो मैंने आपको जैसे बताया कि अगर यहाँ पे जो ब्लड वेसल्स हैं, यहाँ पे रिच ब्लड सप्लाई है, तो अगर यहाँ पे Hypertension की कंडीशन है तो क्या होगा, ये ब्लड वेसल्स में रप्चर होने के चांस होंगे और अगर ये रप्चर होगी तो bleeding होने के चांस भी होंगे। ओके, नेक्स्ट वन कॉज हो सकती है फॉरेन बॉडीज़। अगर किसी तरह की फॉरेन बॉडी nose में इंसर्ट हो जाए, जो बच्चे वगैरह होते हैं उनमें क्या होता है, खेलते खेलते वो कुछ एक दूसरे के इंसर्ट कर देते हैं, पेंसिल वगैरह होते हैं नॉर्मल ये चीज़ें, तो अगर ऐसी कोई फॉरेन बॉडी nose में इंसर्ट कर जाए तो Epistaxis हो सकता है। नेक्स्ट वन हार्ट डिजीज़, यहाँ पे भी रीज़न हो सकता है हार्ट डिजीज़ और Hypertension. Hypertension है हार्ट डिजीज़ से रिलेटेड रहता है, जैसे हार्ट फेलियर की कंडीशन है तो हार्ट फेलियर कंडीशन में क्या होता है, Hypertension की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ओके, तो इन कंडीशन में क्या होता है, ब्लड वेसल्स में रप्चर हो सकता है और bleeding भी हो सकती है। ओके, नेक्स्ट वन कॉज हो सकती है यहाँ पे डिविएटेड नेजल सेप्टम। जो नेज़ल सेप्टम होता है दोनों नोस्ट्रिल्स के बीच में, अगर ये जो नेज़ल सेप्टम है ये अपनी जगह पर जगह पे नहीं होके यहाँ से बाहर मिसप्लेस हो रखा है, ठीक है, इस तरह से अगर मिसप्लेस हो रखा है तो उसको क्या बोलते हैं, डिविएटेड नेज़ल सेप्टम। तो ऐसी कंडीशंस में भी bleeding हो सकती है।
लास्ट वन यहाँ पे एक और कॉज हो सकती है बिनाइन और मेलिग्नेंट ट्यूमर। अगर किसी पर्सन को ट्यूमर की कंडीशन है, नेज़ल केविटी में किसी तरह का ट्यूमर है या आसपास कोई बॉडी पार्ट में ट्यूमर है, तो उस वजह से भी क्या हो सकता है, यहाँ पे bleeding कॉज हो सकती है। तो ये तो बात हो गई कुछ Causes की। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं इसके साइन एंड Symptoms की कि इसमें क्या लक्षण देखने को मिलते हैं। तो सीधा सा यहाँ पे सिम्टम यही देखने को मिलता है, पर्सन में bleeding होती है। पर bleeding का नेचर कैसा होगा, डार्क और ब्राइट रेड bleeding होगी। क्यों होगी? क्योंकि जो ब्लड यहाँ पे आ रहा है वो कैसा है, बिल्कुल फ्रेश ब्लड है। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे Dyspnoea की प्रॉब्लम भी पर्सन में हो सकती है। क्यों होगी? क्योंकि जो नो bleeding होती है, जो ब्लड आता है वो कहाँ रहता है, nose के अंदर रहता है। तो अगर मान लो नेज़ल नेज़ल केविटी में bleeding हो रही है और ये जो ब्लड है वो नेज नोस्ट्रिल्स को या nasal cavity को ब्लॉक कर दे तो पर्सन को सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे Headache की प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है। जिन लोगों में Epistaxis होता है उनमें Headache हो सकता है। जनरली जो माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है, ठीक है, जो माइग्रेन के पेशेंट होते हैं उनमें Headache भी होता है और Epistaxis कंडीशन भी देखने को मिलती है, दोनों एक साथ देखने को मिलती है। ओके, नेक्स्ट वन अब यहाँ पे कंडीशंस देखने को मिल सकती है तीन, वर्टिगो, वीकनेस एंड Confusion. ये क्यों देखने को मिलेगी? तो आपने देखा होगा कभी भी हमको किसी तरह की चोट लगती है या bleeding वगैरह होती है तो हमें एकदम से चक्कर आने लग जाते हैं, Confusion सी होने लग जाती है या वीकनेस सी लगने लग जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब भी हमारी बॉडी से ब्लड लॉस होता है तो हमारी बॉडी का ये एक रिस्पॉन्स होता है और हमको वीकनेस लगने लग जाती है, चक्कर आने लग जाते हैं। ओके, तो ये तो बात हो गई यहाँ के साइन एंड Symptoms की। अब अपन बात करें इसकी डायग्नोसिस की, तो इसमें डायग्नोसिस ज़्यादा कोई मतलब स्पेसिफिक नहीं है, कॉमन डायग्नोसिस है कि पर्सन की हिस्ट्री कलेक्ट कर सकते हैं, पर्सन से पूछ सकते हैं कि आपको कैसे चोट लगी, कहाँ लगी, क्योंकि इजीली विजिबल होती है। तो फिजिकल एग्जामिनेशन में भी क्या कर सकते हैं, nose को एग्जामिन कर सकते हैं और ऑब्जर्व करके इजीली पता लगा सकते हैं कि कहाँ पे इंजरी हुई है और bleeding कहाँ से हो रही है। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे एंडोस्कोपी का यूज़ भी कर सकते हैं। अगर हैवी bleeding है या कॉम्प्लिकेशंस किसी तरह की प्रेजेंट है तो एंडोस्कोपी यहाँ पे कर सकते हैं, जिसमें क्या करते हैं, nasal cavity को विजुलाइज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे एंजियोग्राफी भी कर सकते हैं। एंजियोग्राफी कब करेंगे कि अगर किसी तरह की कॉम्प्लिकेशंस प्रेजेंट है, कोई हार्ट डिजीज़ प्रेजेंट है या किसी तरह का ट्यूमर प्रेजेंट है, तो ये देखेंगे कि जो nose के अंदर जो ब्लड वेसल्स प्रेजेंट हैं उनमें किस तरह की ब्लॉकेज प्रेजेंट है, क्या प्रेजेंट है, किस तरह की इंजरी हुई है। ओके, तो उसको विजुलाइज कर सकते हैं एंजियोग्राफी से। पर ये कब करेंगे, अगर कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा हो। अब अपन बात करें इसके मैनेजमेंट की, तो Epistaxis की जो कंडीशन होती है इसमें किसी भी तरह की कोई Drugs वगैरह की या सर्जरी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसका जो मैनेजमेंट है इसमें हम यही देखेंगे कि जो bleeding हो रही है, पर्सन को bleeding हो रही है, उसको कैसे रोका जाए और जब bleeding बंद हो जाए तो उसको वापस से होने से कैसे रोका जाए। तो यही हम इसमें मैनेजमेंट में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अपन पॉइंट देखेंगे कि अगर पर्सन में bleeding हो रही है तो उसको कैसे रोकेंगे। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट यही है कि अगर किसी पर्सन को किसी तरह की चोट वगैरह लगी और उसके bleeding होना चालू हो गई तो ऑन the spot हमें सबसे पहले क्या करना है, पेशेंट को किस पोजीशन में रखना है, Lean forward की पोजीशन में। जनरली आपने देखा होगा किसी पर्सन को या बच्चे को चोट लगती है, उसको bleeding होती है, तो कुछ लोग क्या करते हैं, उनको लीन करते हैं पर बैकवर्ड की तरफ कर देते हैं, मतलब उसका जो हेड है उसको पीछे की तरफ मोड़ देते हैं, पीछे की तरफ झुका देते हैं उस पर। ऐसा नहीं करना होता है। करना क्या होता है, जब भी अगर पर्सन को bleeding होए तो उसको क्या करना है, लीन करना है आगे की तरफ, यानी उसके सर को आगे की तरफ फॉरवर्ड करना है, नीचे की तरफ झुकाना है आगे। इससे क्या होगा कि जो ब्लड है, जो nose के अंदर ब्लड है वो क्या होगा, पीछे की तरफ नहीं जाएगा। अगर पीछे आप सर को यूं झुका देंगे तो इससे क्या होगा कि जो भी bleeding अंदर हो रही है वो अंदर थ्रोट में जाने लग जाएगी। पर अगर सर को आगे की तरफ फॉरवर्ड करेंगे तो bleeding जो है थ्रोट के अंदर नहीं जाएगी, एस्पायरेशन का खतरा नहीं होगा। तो ठीक है, सबसे पहले बात क्या ध्यान रखनी है, पेशेंट को किस पोजीशन में रखना है, Lean forward. और दूसरा पेशेंट को क्या बोलना है कि आपको सांस कैसे लेनी है, अपने माउथ से लेनी है। ठीक है, तो ये आपको पहली बात ध्यान रखनी है। दूसरा, आप यहाँ पे क्या करेंगे कि पेशेंट की जो nose है उसको पिंच करेंगे, और कहाँ से पिंच करेंगे, जो लोअर सॉफ्ट पार्ट होता है, हमारी जो nose होती है इस तरह से होती है, ऊपर के पार्ट में तो जो है बोन पाई जाती है, नेज़ल बोन, जो लोअर पार्ट होता है सॉफ्ट पार्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे बोन नहीं रहती, सिर्फ कार्टिलेज रहती है। तो हमें कौन सा पार्ट पिंच करना है, ये वाला पार्ट, इस वाले पार्ट को जो है हमारी index finger से पिंच करना है। ओके, कितने मिनट तक रखना है पिंच, पाँच से बीस मिनट तक। नेक्स्ट वन, अब क्या करना है कि जो पेशेंट या जो पर्सन है जिसको bleeding हो रही है, लेकिन जैसे कोई बच्चा वगैरह, अगर बच्चे वगैरह में चोट लगती है ऐसी, तो क्या होता है वो रोने लग जाते हैं, घबरा जाते हैं। तो क्या करना है, हमें उनको शांत करना है, चुप कराना है, उनको बोलना है कि आप चुप बैठे रहे नीचे मुंह करके। ठीक है, नेक्स्ट वन, अब क्या करना है, एक बात का और हमें ध्यान रखना है यहाँ पे, पेशेंट को कभी भी सीधा नहीं लेटाना है। जब पर्सन को bleeding होगी तो हमें क्या करना है, उसको Lean forward करना है, आगे की तरफ उसके मुंह को झुका देना है, कभी भी उसको सीधा नहीं लेटाना, इससे एस्पायरेशन का खतरा बढ़ जाता है। दूसरा, एक और पोजीशन में नहीं रखना है, कौन सी पोजीशन में, कि जो जो पर्सन के दोनों लेग्स है उनके बीच में हेड को पुट नहीं करना है। समझ रहे हो कौन सी पोजीशन कह रहा हूँ, जो मतलब हमको स्कूल वगैरह में सज़ा मिलती थी मुर्गा बन जाने की। जब हमको मुर्गा बना देते हैं तो क्या करते हैं, हम मुर्गा बनते हैं तो हमारा हेड दोनों पैरों के बीच में चला जाता है। तो कभी भी पेशेंट को इस पोजीशन में नहीं रखना है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना, उससे पर्सन में बेहोशी की कंडीशन हो सकती है, ऑक्सीजन की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे हमको पोजीशंस का ध्यान रखना है। नेक्स्ट वन अब क्या करना है, पेशेंट को आइस कंप्रेशन भी हम दे सकते हैं। अगर bleeding ज़्यादा हो रही है, रुक नहीं रही है ऐसा करने पे भी, तो पर्सन को आइस कंप्रेशन भी दे सकते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि आपको पता है जब भी कोल्ड टेम्परेचर के संपर्क में हमारी ब्लड वेसल्स आती है तो क्या होता है, हमारी ब्लड वेसल्स में कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है, क्योंकि कोल्ड क्या करता है, ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करने का काम करता है। तो आइस कंप्रेशन यहाँ पेशेंट को दे सकते हैं। नेक्स्ट वन अब लास्ट में क्या करना है, पाँच से सात मिनट तक पिंच करने के बाद, यानी नाक को जो हमने पिंच कर रखा था पाँच से सात मिनट के बाद वापस देखना है कि bleeding बंद हुई है कि नहीं हुई। अगर bleeding बंद हो गई है तो फिर नाक को पिंच नहीं करना, और अगर bleeding नहीं बंद हुई है तो वापस से पिंच करके रखना है। तो नेक्स्ट वन आप देखेंगे कि अगर किसी पर्सन में bleeding बंद तो हो गई है बट उसको वापस से होने से कैसे रोका जाए, तो उसके लिए किस किस बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो ये बात का ध्यान रखना है कि कभी भी अपनी nose को ब्लो नहीं करना है। ब्लो का मतलब ये है कि जब भी हमारे ना nose के अंदर म्यूकस वगैरह जमा हो जाता है तो हम उसे क्लियर करने के लिए ब्लो करते हैं nose को, तो ऐसा नहीं करना। इससे क्या होता है कि जो अंदर प्रेशर बनता है उस प्रेशर से वापस से bleeding हो सकती है। दूसरा क्या करना है कि nose के अंदर कोई भी चीज़ को अंदर पुट नहीं करना, चाहे वो फिंगर वगैरह हो या अदर कोई भी थिंग हो, उसको अंदर पुट नहीं करना है। नेक्स्ट वन किस बात का ध्यान रखना है कि जब भी स्नीजिंग करें यानी छींक वगैरह लें तो उस टाइम क्या करें, अपने माउथ को ओपन रखें। उससे क्या होगा कि अंदर जो भी एयर बनेगी, प्रेशर बनेगा, वो क्या होगा, माउथ के थ्रू बाहर आ जाएगा, एयर बाहर आ जाएगी, जिस वजह से nose पे ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट वन अब क्या करना है कि जब भी बाउल मूवमेंट करना है यानी फीजस का पास आउट करते हैं उस टाइम ज़्यादा स्ट्रेनिंग नहीं करनी है, ज़्यादा जोर नहीं लगाना। इससे क्या होगा, nose में bleeding हो सकती है प्रेशर की वजह से। नेक्स्ट वन इस बात का ध्यान रखना है कि कभी भी हैवी चीज़ को नहीं उठाना। अगर आपको अभी bleeding हुई है तो आपको उसके बाद में दो तीन दिन तक किसी भी हैवी चीज़ को लिफ्ट नहीं करना है, आगे की तरफ नहीं झुकना, इसे वापस से प्रेशर की वजह से bleeding हो सकती है। ओके, नेक्स्ट वन और यहाँ पे बात का कुछ ध्यान रख सकते हैं, जैसे कि जो पर्सन में Epistaxis की प्रॉब्लम है उसको स्मोकिंग नहीं करनी है, क्योंकि स्मोकिंग करते हैं तो जो धुआं होता है उसमें इस तरह केमिकल्स होते हैं जो वापस से जो है म्यूकस मेम्ब्रेन को ड्राई कर सकते हैं और रप्चर हो सकता है। ओके, नेक्स्ट वन ऐसी कुछ मेडिकेशंस अगर पेशेंट ले रहा है, लाइक जो मैंने आपको बताया था जो एंटीकोगुलेंट Drugs होती है, एस्प्रिन वगैरह, ये Drugs क्या करती हैं, ब्लड को थिन करने का काम करती हैं। तो अगर कोई पर्सन ऐसी मेडिकेशंस ले रहा है तो उनको स्टॉप कर देना है, क्योंकि इनके वजह से वापस से bleeding हो सकती है।
नेक्स्ट वन अब क्या करना है, जो पर्सन में Nose bleeding हुई है उन वो वैसलीन वगैरह या एंटीबायोटिक्स ऑइंटमेंट्स का यूज़ कर सकते हैं। ये क्या करते हैं, अंदर जो है मॉइस्ट करने का काम करते हैं। मतलब अगर म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई हो रखी है तो उसको मॉइस्ट कर देते हैं, जिससे bleeding का खतरा कम हो जाता है। ओके, तो ये बात हो गई कि bleeding को वापस से होने से कैसे अपन रोक सकते हैं और इसका मैनेजमेंट भी कंप्लीट हो गया। अगर आपको इसमें कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.